आपका स्वागत है। इस समय की सबसे बड़ी खबर यह है कि कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में चीन को भारत ने पीछे छोड़ दिया है। आंकड़ों के मामले में चीन से भारत आगे आ चुका है। आइए हम आपको दिखाते हैं कि क्या हुआ है। यहाँ पर इस समय ताज़ा आंकड़े हैं जो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि किस तरीके की स्थिति है। तो नंबर वन पर तो अभी भी अमेरिका बना हुआ है, काफ़ी ऊपर है। लेकिन भारत की बात करते हैं, सीधे सीधे भारत की बात करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं कि पिछले 24 घंटे में भारत में जो मामले बढ़े हैं, पैंतीस सौ उनचास मामले बढ़े हैं और इस तरीके से भारत ने चीन को पीछे छोड़ दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चीन के जो मामले हैं सिर्फ बयासी हज़ार नौ सौ तैंतीस हैं और भारत के मामले जो वायरस संक्रमण के मामले पिचासी हज़ार पाँच सौ छियालीस हो चुके हैं। यानी संक्रमण के मामले में भारत आगे निकल चुका है, 11 नंबर पर आ चुका है। अगर दुनिया की बात करते हैं, नंबर वन की पोजीशन की बात करें तो कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में यूएस नंबर वन पर चौदह लाख पैंसठ हज़ार से ज़्यादा मामले हैं, स्पेन नंबर दो पर, रसिया नंबर तीन पर, चौथे नंबर पर यूके, पाँचवें नंबर पर इटली और छठे नंबर पर ब्राज़ील, फिर फ्रांस, फिर जर्मनी, टर्की, ईरान और उसके बाद INDIA. यानी ग्यारहवें नंबर पर INDIA आ गया है। आप ये देखिए, क्योंकि इस समय की अगर हम बात करें तो निश्चित तौर पर ये भारत के लिए चिंता की बात है कि जिस तरीके से आंकड़े बढ़े हैं वो वाकई निश्चित तौर पर चिंता की बात है। भारत की बात करें तो अब तक सत्ताईस सौ छियालीस लोगों की मौत हो चुकी है और यहाँ पर ये मामले लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। भारत में ये स्थिति अच्छी नहीं है। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि क्या स्थिति है, आंकड़ों में क्या नज़र आता है। तो ये देखिए, भारत में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले पिचासी हज़ार पाँच सौ छियालीस पहुँच चुके हैं और मौत का आंकड़ा हम कह सकते हैं सत्ताईस सौ छियालीस पर आ चुका है। तो ये स्थिति वाकई गंभीर है। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको दिखाऊं, रिकवरी की अगर हम बात करते हैं तो रिकवरी तीस हज़ार लोगों की है, यानी तीस हज़ार लोग रिकवर किए हैं। और यहाँ पर मौत के आंकड़े की बात करें, ये थोड़ा आंकड़ों की हम बात कर रहे हैं, बत्तीस हज़ार तीन सौ पैंतीस मामले ऐसे हैं जिनमें अब तक रिजल्ट आया है, यानी जिनका या तो लोग रिकवर हुए या मौत हुई है। तो यहाँ पर मौत का आंकड़ा सिर्फ आठ फीसदी है, जबकि दुनिया के दूसरी जगहों पर बीस फीसदी या इससे ज़्यादा का आंकड़ा रहता है। तो भारत को इस मामले में थोड़ी राहत महसूस हो सकती है। और अगर हम टोटल केसेस की बात करें कि किस तरीके से मामले बढ़े हैं, अगर हम उसकी बात करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं कि अप्रैल से लगातार तेजी से मामले ऊपर बढ़े हैं और एक तरीके से एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हुई है मामलों के को लेकर। यहाँ पर देखिए किस तरीके से हर दिन जो है मामले लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अगर हम पिछले 24 घंटे की बात करें, मई 14 की बात करते हैं तो उनतालीस सौ बयालीस मामले आए और लगातार ये मतलब चार पाँच हज़ार लोग रोज जो है कोरोना वायरस संक्रमण से ग्रस्त हो रहे हैं। तो ये स्थिति वाकई चिंताजनक है। एक्टिव केसेज की अगर हम बात करते हैं तो एक्टिव केसेज लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं और इसी तरीके से मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। मतलब मौत के आंकड़े में बढ़ोतरी लगातार हो रही है। यहाँ पर रोज जो मौतें हो रही हैं अगर हम उसकी बात करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ग्राफ लगातार बढ़ रहा है और ये स्थिति हम कह सकते हैं अप्रैल की है। तो अप्रैल के महीने में देखिए किस तरीके की स्थिति बनती चली जा रही है। तो कुल मिलाकर हम लोगों ने यानी भारत ने चीन को पीछे छोड़ दिया है, ये हम कह सकते हैं। चलिए अगर हम एक बार फिर से आंकड़ा देखते हैं कि भारत कहां पर पहुंचा है तो भारत की स्थिति वाकई चिंताजनक है। ये देखिए चीन को पीछे छोड़ दिया है और भारत निकल गया है आगे। ये देखिए भारत चीन से आगे निकल गया है। चलिए किसी मामले में तो आगे निकला, क्योंकि इस समय अगर हम कोरोना वायरस संक्रमण की बात करें तो वाकई ये चिंता की बात है। चीन को पीछे छोड़ते हुए भारत आगे निकल गया है। पिचासी हजार पाँच सौ छियालीस मामले यहाँ पर पहुंच चुके हैं। तो ये स्थिति लगातार बनी हुई है और ये वाकई चिंताजनक है। चिंताजनक किस लिए है? क्योंकि चिंताजनक इसलिए है कि भारत में लगातार दबाव हो रहा है कि लोग सोच रहे हैं कि कैसे काम चलेगा, क्योंकि अर्थव्यवस्था की अगर हम बात करें, जिस तरीके से अचानक लॉकडाउन किया गया उसके बाद तमाम लोग, मतलब लाखों लोग जगह-जगह पर फंसे हुए हैं, उनको इधर से उधर ले जाने का काम भारतीय रेलवे कर रही है, नहीं तो लोग पैदल ही निकल लिए हैं। सबसे बड़ी परेशानी की बात है, तमाम ऐसे परिवार हैं जिनके पास हम कह सकते हैं रोजी रोटी का कोई हिसाब नहीं है, यानी उनके, उनके साथ दिक्कत ये हो रही है, रोज वो कमाते हैं रोज खाते हैं, लेकिन पिछले दो महीने से जिस तरीके की स्थितियां बनी हुई हैं उन स्थितियों में उनको समझ में नहीं आ रहा है। बड़े-बड़े शहरों से वो अपने घर की तरफ जा रहे हैं, तो ऐसे लाखों लोग जो है अपने घर की तरफ निकल चुके हैं, जिनमें तरह-तरह की हम कह सकते हैं परेशानियां आ रही हैं, दिक्कतें आ रही हैं। और सरकार के साथ दिक्कत ये हो रही है कि इस समय अगर वो इंतजाम करती है तो जिस तरीके की मशीनरी है उसमें वो इंतजाम करने में दिक्कत आ रही है। क्योंकि परेशानी क्या हो रही है, रेलवे के जो नियम है, जो भी आप गाड़ी से किसी दूसरे स्टेट में जाते हैं, राज्य में जाते हैं, तो वहां पर आपको क्वारंटाइन रहना पड़ेगा। और ये स्थिति कमोबेश ज़्यादातर जगहों में है। कर्नाटक की बात करें, कर्नाटक में भी है कि अगर दिल्ली से आप रेलवे के जरिए कर्नाटक पहुंच जाते हैं, बेंगलोर पहुंच जाते हैं, तो वहां आपको क्वारंटाइन रहना पड़ेगा। इसी तरीके से उड़ीसा के लिए है, यहाँ से अगर उड़ीसा जाते हैं, नई दिल्ली से आप भुवनेश्वर पहुंचते हैं, तो वहां 28 दिन के लिए क्वारंटाइन रहना पड़ेगा। इस तरीके के नियम अलग-अलग राज्यों ने बना रखे हैं, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं भारतीय रेलवे को एक तरीके से ढेर सारी गाड़ियां चलाने की योजना तो जरूर है, लेकिन चलाने में कामयाबी मिलती नजर नहीं आ रही है। इस समय की अगर हम बात करें तो 15 जो है स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं और हम कह सकते हैं दर्जनों श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं, और जिससे तकरीबन अब तक 12 लाख लोगों को उनके घर पहुंचाया गया है। एक बार मैं फिर से समाप्त करूंगा, उसके बाद आपको बताऊंगा।
यहाँ पर INDIA की स्थिति देखिए किस तरीके की है, पिचासी हज़ार पाँच सौ छियालीस मामले आ चुके हैं और चीन को उसने पीछे छोड़ दिया है। तो ये निश्चित तौर पर चिंता की बात है। और यहाँ पर मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि इस समय दुनिया की बात करें तो दुनिया में ये लगातार बीमारी बढ़ती चली जा रही है और इसका कोई इलाज नज़र नहीं आ रहा है। और यूएस की अगर हम बात करते हैं तो यूएस नंबर वन बना हुआ है, यानी अमेरिका में लगातार मामले बढ़ते चले जा रहे हैं और सत्तासी हज़ार से ज़्यादा लोग यहाँ पर मौत के घाट उतर चुके हैं। तो स्थिति वाकई चिंताजनक है। और दूसरी एक और खुशखबरी भी मैं आपको देना चाहता हूं, मानसून की अगर हम बात करें तो मौसम विभाग ने कहा है कि 5 जून से पहले पहले केरल में मानसून दस्तक दे देगा। ये एक आज की हम कह सकते हैं पॉजिटिव खबर है, अच्छी खबर है कि मानसून अपने तय समय पर है। लेकिन एक और डराने वाली खबर भी है, क्योंकि अगर बंगाल की खाड़ी की बात करें तो वहां पर एक चक्रवाती तूफान बनने का सिलसिला भी शुरू हो गया है और अगले 24 घंटे में बंगाल की खाड़ी में चक्रवाती तूफान जन्म ले लेगा और वो किस तरीके से कहां-कहां पर अपना असर डालेगा ये देखने वाली बात होगी।